आज की क्लास के अंदर हम रिनल सिस्टम के अना फिजियो से रिलेटेड कुछ थियोरी लेके आएं तो पूरा कंप्लीट रिविजन कराएंगे अनाटोमी का एंड फिजियोलोजी का यह जो क्लासिस हैं क्लासिस का तात्वर है कि आपके लिए यूपी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी-पी है वो भी हम आपको complete कराएंगे इसी online classes के अंदर तो दोस्तों यह classes हैं सभी के लिए बहुत important होने वाली है ऐसे person जो coaching कर चुके हैं और students जो coaching नहीं कर चुके हैं मतलब जिनकी तयारी हो चुकी है और जिनकी नहीं हो चुकी है दोनों के लिए ही important है क्या-क्या important हो सकता है उन्हीं चीजों को हम discuss कर रहे हैं क्लासों के अंदर चलिए आज की class हम लेकिया है रिनल सिस्टम से रिलेटर तो रिनल सिस्टम आज की class का टॉपिक रहेगा clear दोस्तों यह overview है आपके यूरिनरी सिस्टम का तो देखिए इसके class के अंदर सबसे पहले यूरिनरी सिस्टम कौनसे कौनसे औरगन आते हैं यूरिनरी सिस्टम के अंदर औरगन कौनसे कौनसे include होते हैं तो यूरिनरी सिस्टम के अंदर जो औरगन आते हैं उनको आपको ध्यान में रखना है, यूरिनरी सिस्टम में कौन से कौन से और्गन इंक्लूड होते हैं, तो इसके अंदर किड़नी आती हैं, जो की नंबर में दो होती हैं, पेर्ड और्गन होता है, यूरेटर यूरेटर आते हैं, जो की नंबर में ये भी दो होते हैं, पेर्ड और्गन हैं, उसके ब ब्लेडर जो की नंबर में only एक होता है उसके बाद यूरेत्रा जो की सिंगल और्गन होता है तो ध्यार रखना है पेयर और्गन कौन से कौन से होते हैं तो यह दो पेयरड और्गन होते हैं यूरीणी सिस्टम के आंदर। यूरीण़ी सिस्टम के अंदर। प्यर दोस्तों, तो ये डाग्राम में भी आपको देख रहा होगा, ये रीनलकीड़स, कढ़न बाद-द ये यूरेटर वोस्टाइज से यह ब्लेडर Rover अपको के लिए एक और विव हो गया आपको युरिनरी सिस्टम का कौन से कौन से और रहन की कि करने वाले हैं तो आपको समझ में आ गया होगा यह तरह पढ़ने वाले हैं अब हम चल रहे हैं अनटोमी और्फ किड्नी को हम स्टार्ट कर रहे हैं उससे पहले हम कुछ तर्मिलोजी के आपको द्यान में रखना है किडिनी आपके पास दो हैं जो दोनों किडनी उनके पास में कितने नमबर में नैफ्रोन रहते हैं तो संधिंग-आपको द्यान रखना है संधिंग-संथंग-बथफ़्पंट तू- आथ hedge किडनी-च ये-च इच कडनी एक कड़नी के पाव संधिंग1. 1.2 million nephron होते हैं एक किड़नी के पास होते हैं तो एक किड़नी के पास में 1.2 million nephron होते हैं क्लियर दोस्तों जो nephron होते हैं आप से question पूछा जाएगा structural and functional unit structural and functional unit बहुत सिंपल सा question जो कि पीछे आपको एक्जाम में देखने को मलता था अभी नहीं आता है लेकिन आपको पता होना चाहिए structural and functional unit of kidney unit of kidney kidney की structural and functional unit कौन सी होती है तो आपको answer करना है nephron आपको ऐसे नहीं पूछेगा गुमा के भी पूछ सकता है एक्स क्रेटरी unit of kidney एक्स क्रेटरी unit of kidney unit of kidney क्योंकि वो तो पुराना होगा question उपर वाला आपसे पूछ सकता है कि एक्स क्रेटरी unit कौन सी होती है kidney के अंदर तब भी आपको आंसर करना है नेफ तब भी आपको आंसर करना है नेफ्रों प्लिएर दोस्तों तो इतना अई-बूप की समझ में आया होगा आपको एक question और पूछ सकता है आपसे इसी से related है आपसे पूछेगा filtration and functional unit of kidney तब भी आपको आंसर करना है क्या नेफ्रों एक question को कई बार गुमा गुमा के पूछ सकता है वो आपको याद रखना पड़ेगा structural and functional unit kidney की पूछता है तो आपको आंसर करना होगा नेफ्रों एक स्क्रेटरी यूनिट करता है तब भी आपको आंसर करना है नेफ्रों chiritonial organ होता है, कौने level पर situated रहती है, तो आपको answer करना है, T122 L3 vertebra पर presented रहती है, kidney की location है, thoracic 12 से लेके, lumbar 3 vertebra तक ये क्या रहेगी, situated रहेगी, इस वाले region को किस नाम से जानते हैं तो आपको answer करना इस region को जानते है, kidney जो होती है, वो flank region में रहती है flank region में रहती है कौन से region में kidney situated होती है flank region में T12 से लेके L3 काल जो लेवल है उसी को flank region बोलते है something आपको फिर question कोशकता है कि kidney का weight कितना होता है तो kidney का weight होता है something 160 gram, each kidney something हमें average में याद कर सकते है 150 gram each kidney, एक kidney का जो बजन होता है किड़ना होता है, something 150 gram की एक kidney देखने को मिलती है, clear दोस्तो समझ में आ रहा होगा ये next आप से question कर सकता है कि kidney का size क्या होता है kidney का size क्या होता है तो kidney का size होता है 12 cm इसकी लंबाई होती है, 6 cm इसकी width होती है, मतलब तो तीनों चीज याद रखनी है length पूछे तो 12 cm width पूछे तो 6 cm और thickness पूछे तो answer करना है आपको 3 cm, 3 cm clear दोस्तों, ये आपका question है हाँ से, पीछे भी पूछा गया है और आगे आपसे पूछने के chances बनते हैं, next अगर आपसे kidney का shape पूछे kidney का shape कैसा होता है तो आपको one word answer करना है kidney जो होती है, bean shape की होती है, kidney का shape कैसा होता है, bean shape का होता है, clear next, kidney के हम बात करेंगे covering की, kidney की covering कونसी कॉनसी होती है तो आपको kidney की covering में आपको याद रखना है, एक सबसे ऊपर renal phasia को मिलेगी उसके बाद एडिपोज कैपसूल देखने को मिलता है after the renal capsule देखने को मिलता है कितने इसकी तीन कबरें हैं खिड़नी की जो की connective tissue की बनी हुई है खिड़नी की कबरिंग किसके दौारा बनी हुई है connective tissue के दौारा बनी हुई होती है फ़स्ट होती है renal fascia second होती है एडिपोज capsule और third होती है renal capsule जो सबसे outer वाली है वो renal fascia होती है जो की abdominal wall से attach रहती है middle होती है एडिपोज capsule होता है जो की cushion का काम करता है kidney का काम करता है next, renal capsule जो होता है वो kidney के surrounded में चारों तरब क्या होता रैप होता है clear दोस्तो renal capsule वारा kidney surrounded होती है clear तो ये तीन covering होती है kidney की आई हो कि आपको ये इतना समझ आया होगा next हम देख रहे हैं आपे इससे देखने से पहले एक चीज़ और discuss कर लेते हैं आपसे कि जो kidney होती है kidney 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 में आपको एक वाद ध्यान रखनी है कि जो kidney है आपकी मैं एक सिंपल सा डाइगराम बनाता हूं मान लीजिए ये kidney एक kidney यह है और दूसरी kidney यह है आजी दूसरी kidney यह है साइज दोनों का बरावर होता है something लेकिन आपको ध्यान रखना है कि राइट kidney होती है राइट kidney राइट साइड की kidney यह स्लाइटली क्या होती है लोवर होती है slightly lower than the left kidney जो आपकी left वाली kidney है उसके लेवल से हम चेक करेंगे तो राइट वाली kidney क्या होती है थोड़ी सरा मतलब उसके लोवर रहती है एक midline लेवल पे नहीं रहती है वो थोड़ी सी हलकी नीचे रहती है यह सा क्यों? because 1.5 kg का जो liver होता है वो क्या करता है? राइट kidney को compress करता है राइट kidney को downward compress करता है जिसकी बज़े से जो राइट kidney होती है वो slightly lower होती है किसके लिए? left kidney से left kidney से right kidney थोड़ी सी slightly down होती है clear दोस्तों कितना समझ आया होगा? कुछ और important चीज जो कि इससे जादा आपको देखने को मिल सकती है को कि यह है पहला important है kidney का development हुआ है वो कौनसे डे पर start होता है development of kidney start कब होता है kidney का development तो आपको याद रखेगे at 21 to 22nd day 21 to 22nd day of fertilization जहां से fertilization हुआ उस fertilization के बाद में 21 से 22 दिन पर kidney का formation होना start होता है development कहां पर होता है development of kidney कौनसी location में होता है वो भी आपको याद रखना है development of kidney कौनसे region में होता है तो आप answer करेंगे sacral region कहां पर sacral region के अंदर development होता है kidney का development 21 से 22 दिन पर start हुआ कहां पर start हुआ sacral region में start होता है कहां पर sacral region में start होता है कौनसी layer से kidney का development होता है development of kidney by mesoderm तो आपको एक और question मिला कि कौनसी germinal layer से kidney का development होता है तब भी आप answer करेंगे क्या मी जो डर्म से kidney का क्या होगा development होता है आपको next question पूछ सकता है आपसे kidney अपने function कब start कर देती है kidney function start लगते हैं तो आपको answer करना है at 12 weeks बारे बिग की जब pregnancy होती है तो तब उस pregnancy में यानि कि जो बारे बिग का baby होता है intra-intral life के अंदर उसकी kidney अपने function को start कर लेती है next आपसे पूछ सकता है कि urine formation कब होना start हो जाता है urine formation start at start at वो भी आप answer करेंगे 12 weeks of intra-uterine life intra-uterine life में 12 weeks से ही kidney के अंदर urine का formation start होना start हो जाता है के लिए दोस्तों तो यह कुछ important points है आपके लिए जो कि आपको exam में देखने को मिल सकते हैं चलिए next देख रहा है kidney कैसा और गन है आपको answer करना है kidney जो हती है antibody और गन होता है तो किडनी Retro Peritonial Organ है Peritonium के पीछे Retro means पीछे तो Peritonium के पीछे की तरफ रहती है Posterior abdominal wall से यह Attach रहती है Posterior wall से क्या रहती है यह Attach रहती है कड़नी तो ध्यान रखना है Retro Peritonial Organ है इसके साथ में आप याद रख पाएंगे इस image के साथ में देखिएगा कौनसे कौनसे अपनी बाड़ी में Retro Peritonial Organ होते है कौनसे कौनसे कड़नी के अलावा और Retro Peritonial Organ है तो आप अंसर करेंगे Right Adrenal Gland Retro Peritonial Organ होता है Right Kidney Retro Peritonial Organ है Pancreas Retro Peritonial Organ है Deuterum Peritonial Organ है Ascending Colon Retro Peritonial Organ है Inferior Venakeva Outa Descending Colon Ureter यह सभी के सभी क्या है Peritonial Organ होते है Retro Peritonial Organ होते है Retro मिन्स समझ में आया होगा आप से Retro का मिन्स होता है पीछे Behind है न तो यह सारे के सारे Abdomen में पीछे की तरफ सिचुटेड होते है Clear दोस्तो दूसरा आपको याद रखना है जब यह Retro Peritonial Organ है दूसरा आप से पूछ सकता है Peritonial Organ कौन से कौन से होते है Peritonial बोले तो जो Peritonial Cavity के अंदर प्रिजेक्ट होते है उनको हम बोलते है Peritonial Organ तो Peritonial Structure कौन से कौन से होते है Liver Liver क्या है आपका Peritonial Organ है Gall Glader Spleen Stomach Jejunum Secum Transverse Sigmoid These all are the Peritonial Structure और लाच्ट आपको याद रखना है Infra Peritonial Organ Infra Peritonial Organ पूछे तो आपको आंसर करेंगे Lower Rectum Bladder and Male Reproductive Organ जितने भी होते है वो सारे के सारे Infra Peritonial Organ होते है Means Peritonial Cavity के नीचे की तरफ सिचिटेड होते हैं उनको बूला जाता है Infra Peritonial Organ Clear दोस्तो Retro Peritonial Organ Peritonial Organ और Infra Peritonial Organ These all are organ situated in this slide तो इसको सही से देखें और उनको लर्न करें Clear चलिए आगे देखते हैं Renal Pelling कायमा के बारे में बात करते हैं तो Renal के पार्ट कितने होते हैं आपको आंसर करना है जो Renal System है यानि की Kidney है उसे Kidney के हम Renal Pelling कायमा देख रहे हैं तो Kidney के दो पार्ट होते हैं Kidney के दो पार्ट होते हैं एक तो होता है Renal Cortex Renal Cortex और दूसरा पार्ट होता है Renal Medulla एक Renal Cortex हो गया और दूसरा कौन सा है Renal Medulla यह दो पार्ट होते हैं हिकडनी के, renal cortex के अंदर cortical, cortical arcase आते हैं, और दूसरा renal column आते हैं, renal column. जब कि हम बात करेंगे renal medulla की, तो renal medulla के अंदर bramed आते हैं, renal papilla आते हैं, renal papilla. इसी के साथ मैं आपको जब मैं डागराम दिखाऊंगा, आपको बना के दिखाऊंगा, आगे जाके, तो आपको और भी आपको पार्ट के अंदर और और पार्ट होते हैं, वो आपको सारे clear हो जाएंगे. तो यहाँ पर ध्यान रखना, renal यानि की kidney है, उसका renal cortex और renal medulla दो पार्ट होते हैं. renal cortex के अंदर, cortical arcs and renal column करते हैं, जब कि renal medulla के अंदर, pyramid and renal papilla की study की जाती है. के लिएर दोस्तों, चलिएंगे. next देखिए, यह kidney का structure आपको दिखाई दे रहा होगा, kidney का structure, मैं भी एक आपके लिए बनाता हूँ kidney का structure, जिससे कि आप भी इसको अच्छे से बना पाएं, तो इस तरह से आप एक organ बनाएंगे, bean shape का organ, यह आपका ureter होगा, यह kidney है आपकी, चलिए, इस तरह से आप भी organ बन बनाएंगे, यह primid है, इन primid का diagram बनाएंगे, इस तरह से आप primid का diagram बनाएंगे, जल्दी जल्दी बना करते हैं आप, देखिए, जो kidney के अंदर दिया हुआ है, वो ही diagram है, जैसा कि kidney के अंदर include हो रखा है, वैसा ही diagram है, यह तो देख रहा होगा, आपको इस kidney के अंदर लिखने को मिल रही होंगी है, बहुत सारी blood vessels होती है, यह अच्छली यह फ्रेंट राट्यों से यहां पर situated होता है, यह जो part होता है, यह बाला जो part होता है, इसको हम बोलते है, renal cortex, इसको हम बोलते है, renal cortex, आपको color visible नहीं होगा, तो हम इस तरह से लिख दे रहा हूँ, renal cortex और middle जो part होता है, उसको हम बोलते है, renal medulla, अब यहां से जो अंदर का part यह बचा हुआ है, इसको हम बोलते है, renal medulla, तो renal के दो part, renal cortex और renal medulla, तो देखिए, यहां पर cortex part आपका यह है, और renal medulla part यह है, renal medulla part यहां से, इतना जो part है यह वाला, यहां से लेके अंदर-अंदर का, वो part कुन सा है, renal medulla part होता है, तो दो part हैं, एक तो renal cortex और renal medulla, तो पिछले इसमें देखिएगा, renal cortex के अंदर cortical arcs आते हैं, और renal column आते हैं, जबकि renal medulla में primid भी आते हैं, और renal papilla भी आते है हैं, तो यह जो meadulla के हैं, यह क्यों है, पिरामिद हैं, यह किसके अंदर आते हैं, renal medulla part के अंदर आते हैं, तो यहां से लेके अंदर का जो इस तरहा पास में जानते हैं, renal papilla के नाम से जानते हैं तो यह renal papilla होंगे यानि कि opening होती है सभी cortex के पास में renal pyramid के पास में उस opening को हम जानते हैं renal papilla के नाम से renal papilla के नाम से जानते हैं clear दोस्तों यह आपको clear होगा चलिए इसके बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर कुछ होते हैं major calyx क्या होंगे major calyx उसके बाद में यहीं पर आपको एक structure दिखाई देगा उसको हम बोलते हैं minor calyx इसको क्या बोलेंगे minor calyx major calyx और minor calyx आपको इसी medulla party के अंदर दिखाई देता है इसके बाद यह इतना space बचता है इसको हम बोलते है renal pelvis इसको हम क्या बोलेंगे renal pelvis यह जो structure बचा हुआ है यह वाला इसको हम बोलते है renal pelvis तो यह kidney का organ है kidney organ है जिसके अंदर अलग-अलग part आपको दिखाई दे रहे तो देखिए यहाँ पर सबसे उपर cortical granules हमने देखा glow barulis यह यह यहाँ पर situated होता है यह आपको diagram समझ में आना चाहिए क्योंकि अभी हम इससे और थोड़ा सा अंदर जाएंगे diagram के अंदर इतना आप समझ लीजे पहले यह समझ लीजे यह जो मैंने structure बनाया है इतना आपको diagram में देख रहा होगा यह क्या है यह प्रामिट सेब के इनी कम रीनल प्रामिट के नाम से जानते हैं रीनल प्रामिट और प्रामिट के पास में सभी प्रामिट की पास में क्या होती है एक opening present रहती है सभी प्रामिट के पास में एक opening present रहती है तो ध्यान रगना सभी परामिट के पास में क्या होगी ओपनिंग प्रिजेंट होगी यह जो पाइट है उसके बाद यह जो स्पेस है इसको रिनल पहले विसके नाम से जानते हैं इसके अंदर कुछ ब्लड सप्लाई भी होती है यह रिनल आयट्री है यह वाली यहां से क्या ज खौना होगा है गयां कि चलिए यह इनल ही जाए सबसे ओंट रियर है सबसे और लेयर तो यह दाराम आपको क्लियर होगा क्लियर इस डियाग्राम गी आप इसकर दाइगराम का अचिसे और इसको अपने नोट्बुक से बना सकते हैं इससे आपको माइक्रोस्कोपिक देख रहे रहे हैं इसे होता है Allen का उसको कीड्री का सिसुप्री स्ट्रक्ट्र को नहीं के Kidney के Parts जो होते हैं, शुमुषमिद्रश्टी से उसको देखेंगे, दुरुवीन की साहता से देखेंगे, माइक्रोस्कोपी साहता से देखेंगे, तो उसके अंदर क्या देखाई देगे? नेफ्रोन देखाई देखेंगे, उसी नेफरोन का structure हमें देख रहा है कि जो माइक्रोस्कोबिक structure होता है कड़नी का वो कैसा होता है तो माल लेजिए सबसे पहले मैं बनाता हूँ यहाँ पर glow merulous को माल लेजिए यह है glow merulous यह क्या है glow merulous और यह आपको इतना डाइगराम यह समझ में आया होगा चलिए glow merulous के बाद में यहाँ पर नीचे होता है क्या boom and scapsule तो यह नीचे वाला part आता है PCT का उसके बाद में PCT के बाद में यह जो part आया यह loop of handle का किसका loop of handle का loop of handle के बाद में यह ascending loop of handle after that यह part आया किसका DCT का अब यह जो part आ गया हो क्या है DCT का DCT के बाद में यह जो part आया अब DCT के बाद जो यह part आया है यह किसका part है यह है collecting duct यह किसका part है collecting duct का तो यह structure है इसको हम बनाने की कोशिश किया हमें यहाँ पर इस structure के नाम दे दीजिए सबसे पहले आपको दिख रहा होगा यहां से blood आयेगा यहां से आगे की तरह बढ़ जाता है लेकिन इसके बीच में यहाँ पर कुछ filtration होती है कुछी को हम बोलते हैं यह structure glow merulus कहलाता है यह क्यांसा part कहलाएगा आपका glow merulus glow merulus कहलाता है यह दर से blood को लाने का आपको लाने का काम करता है वो होता है आपका efferent arteriol के द्वारा बाहर निकलता है इफ्रेंट arteriol से बाहर निकलता है एफ्राण से अंदर की तरफ आता है उसके बाद में यह दिख रहा होगा आपको structure यह structure है गोमेंस capsule का गोमेंस capsule यह structure क्या है गोमेंस capsule का structure है clear है आपको इतना तो clear हो रहा होगा यह हमने जो structure बनाया है वो कोमेंस कैप्सुल के बाद में यह जो पार्ट है यह PCT का पार्ट है PCT यह लूप ऑफ हैंले लूप ऑफ हैंले इस डागराम को आप याद करो अपने माइंड में याद रखो जिसकी वैस है आगे आपको पता लगेगा कौन से पार्ट पर काम करता है नेपरांड की यह आगे आपको पता लग पाएंगा पहले यह आपको याद करनी पड़ेगी इसके बाद हम यह देख रहा है यह वाला जो पार्ट होता अपका डी सीटी का इस्टल कंपूलेटर ट्यूगल का अफ्टर यह जो पार्ट है यह है कलेक्टिंग डग्ट जिसको हम सीडी के नाम से जानत करते हैं आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा थोड़ा सब्सक्राइब कर देखके सकते हैं इस बैगराम का वहने सबसे पहले यह पार्ट बनाया यह इसके बाद यह बनाया तो यह नेफरोंड का इस्ट्रॉक्चर बनाया है इसी नेफरोंड के साथ में इसके फंक्सिन के साथ मिं क्या क्या कॉनों से पार्ट की फंक्षिन होते हैं क्लियर कि इसका आगर आ डाग्णाम आपने स्कुलशॉट लेलिए तो चलिए इसके आगे चलते हैं तौ सबचासने यह यहां पर एक नेशन में आपको लाने का काम कर रहे है यह इदर को है न सो यह है एक इस यह यह जो नीचे वाला एक यह आपको डिगराम वह से दिख रहा又 यह इसके बाद सब्सक्रेंग यह यह वाला पार्ट बोमेंस कैपसूल का बोमेंस कैपसूल का पार्ट है ये उसके बाद में ये जो आपको पार्ट देख रहा है ये PCT का पार्ट है जो कि मैंने यहां पर यह बनाए आपको ये PCT का पार्ट है PCT के बाद में ये थोड़ा सा नीचे जा रहा है पार्ट PCT के बाद में नीचे की त ुप obtained तो सके इसंडिंग डिसेंडंडेंग और जो नीचे की तरफ आया एक एक टॉफंण यह जो कि ट्रॉफ सब्सकूर एए जो इस तरह होते है इसके बाद यह दी इसुटी का पार्ट है इसको डाइग्राम याद हो जाना चाहिए जिससे कि आपको आगे मालूम पड़ता है कि कौन सा हार्मोन कौन से पार्ट पर काम करता है कौन सा पार्ट है वो काम करता है वो सभी आगे की क्लास में आपको बता लगेगा clear तो देखिए आगे की तरफ आगे चलते हैं इसके बाद में यह देखिए मैंने फिर से वही डाइगराम है आपका clear करने की कोशिश किया है यहां पर तो यह जो देखिए डाइगराम यह क्या है जो कि आपको डागराम यह दिखाए गया है। जाती है लेकर आने वाली बाद में आपर और filtration होगा, filtration से पर यह moments capsule है, उसके अंदर फ्लूड आ जाता है, moments capsule के बाद में यह PCT पहुंच जाता है, proximal करवो लिट्टीवल पे, उसके बाद में यह flood पहुंच जाता है, आपका सीधे loop of handle पे, loop of handle के बाद में यह आ जाता है, DCT पार्ट पे, और DCT के बाद में यह collecting duct में जाके, next हो जाता है, clear दोस्तों, यतना अगर आपको clear हो गया, तो जल्दी से इसका इसके इसके बाद में लेकिए, और अपने notebook पेस को बनाने के प्रियास करें, चलिए, next देख रहे है, glow merular filtration membrane, आपको glow merular मैंने बताया था, तो उसी membrane की बात कर रहे है, तो glow merular filtration membrane जो होती है glow merular filtration membrane जो होती है, वो एक तरह से barrier का काम करती है, किसके के बीच में, blood and homens capsule के बीच में, blood and homens capsule के बीच में barrier का काम करती है, जो की तीन layer से मिलके बनी होती है, composed by three layer, कौनसी कौनसी तीन layer होती है, एक होती है endothelial capillaries, सबसे पहली उपर की तरफ होती है endothelial capillaries, पहली endothelial capillaries, उसके बाद होती है basement membrane, basement membrane, और उसके बाद होती है epithelial cell, या पर हम इसको जानते हैं podocyte के नाम से, इस तरह से तीन layer होती है, किसकी glomerular filtration membrane की, जो capillary endothelial होती है, उसके अंदर क्या होते हैं, कुछ sports present होते हैं, जिनको हम fenestration के नाम से जानते हैं, जिनकों किस नाम से जानते हैं, और यह fenestration का size कितना होता है, मतलब opening का size कितना होता है, आप answer देंगे less than, less than 100 mm से कम होती है, या पर हम बोल सकता है, something इसका जो size होता है, 70 से 80 mm होता है, 70 से 80 mm, 9 meter size होता है, चलिए, barrier हो गए, तीनों हमने तो discuss किये, तीनों barrier हमने डिसकस किये थे, अभी पीछे वाली class के अंदर देखिए, यहाँ पर, एक endothelial capillaries, दूसरी basement membrane, तीसरी epithelial membrane, एंडothelial, endothelial, दूसरी basement membrane, और तीसरी epithelial, इस तरह से, यह तीन क्या हो गए, barrier का काम करते हैं, यहाँ पर देखो, diagram के अंदर, यह थोड़ा सा diagram, जूम करके लिया गया है, उसी microscopy structure को क्या कर दिया है, जूम कर दिया है, और यहाँ पर हमने देखा है, यह जो glomerulis है, बहुत सारी capillaries से मिलके बना होता है, tough top capillaries present होती है, जो यह capillaries लाने का काम कर रही है, इसको efferent arterioles बोलते हैं, यहाँ से ब्लूड को ले जाने का काम करती है, उसको efferent arterioles बोलते हैं, बीच में यह filtration होता है, इसके अंदर plasma part भी होता है, प्रोटीन भी होता है, बहुत सारे penitents present रहते हैं, पर यह जो structure आपको दिखाई दे रहा है, यह structure होता है, आपका कौनसा bowman's capsule का, कौन job हो जाते हैं, अलग लग क्लियर, यह structure है, इसको हमने जून करके दर बनाया है, पी सीटी की सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, पी सीटी की, मतलब आपने देखा था भी, यह गलू मेरूलर था, गलू मेरूलर के पास यह एफरेंट और इफरें पार्ट कौन सा था, पी सीटी का, पी सीटी का पार्ट था यह, पी सीटी के बाद में यह लूप ओ फैलने था, लूप ओ फैलने के बाद में यह आगे जाके डी सीटी का पार्ट था, डी सीटी के बाद में जाके यह कौन सा पार्ट था आगे, यह वाला पार्ट था आपका ह tahu कि अकले ऐоловONG क्लियर यह डायगराम आपका था तौ सब से पहले हम इस बात पाट की बात करनाया इस बात Dani was पी सी टीफीटी आता हो प्रोक्जीमल कनभूलेटेट ट्पल प्रोक्जीमल कण्लिटेट 2022 यह जो पाइक इस के पहते चकर ने वाटर भी होगा इसके अंदर अमाइनो अच्ट भी होगा इसके अंदर पोटेसियम होगा यूरिया भी होगी बहुत सारे contents होते हैं ब्रेड के अंदर वो सभी के सभी filtration द्वारा यहां आ जाते हैं लेकिन उन अभी को यह बाहर नहीं जाने देता है यह आपर क्या कराएगा री अब्जॉर्ब करा लेता है यूरिन में बाहर नहीं जाने लेता है री अब्जॉर्ब करा लेता है और री अब्जॉर्ब कराके डारेक्ट में डाल देता है वैसा रहता के अंदर तो कौनसे कौनसे content को यह क रखना कुश्चन आता है 100 परसेंट गुलुकोज और अमाइनो एसेड गुलुकोज और गुलुकोज आपका विल्कुल भाहर में जाता है कड्री में प्रॉक्षिमल पाइट पे 100 परसेंट री अब्जॉर्ब हो जाता है पुश्चन पुश्चा जाता है इसको टिक लगा लेना हूं कि 100 परसेंट गुलुकोज का और अमाइनो एसेड का कौन से पार्ट पर होता है आप आंसर करेंगे करता है चाहर चीजे प्रॉटिन करा रहा एको रेगुलेट करा रहा और एको इस डियाग्राम के अंदर भी कुछ ऐसा ही अपको साहच बिजीवल नहीं होगा ली अबजोप्शन करा रहा है किसका 55 परसेंट सोडियम का 65 पर्सेंट किसका सोडियम और पो अजिएसांग यहा दूसरा 65% कोटेसियम का रीअब्जर्प्शन होता है बाटर का रीअब्जर्प्शन होता है यूरिया का रीअब्जर्प्शन होता है यहां पर 100% गुलुकोज और अमाइनोस्ट का मैं परसे बोल रहा हूं कुश्चन पूछेगा तो यही कुश्चन पूछेगा यहां पर 100% रियेप्जर्प्षन ग्लुकोज और अमायरोस्टिका कहां हो जाता है आप आंसर करेंगे पीसीटी पार्ट पर हो जाता है दूसरा फोस्पोरास, कौन्से कौन्से फंक्षन होता है, तो सोडियम को कराने का काम करता ह्सक्राइगा कालोघा और फैँघ करता है. तो यहां आपको याद करने हैं जिसमें मतिंगि तो आपिए रियूआ रूक्षन कर आता है, किस कौन से पार्ट के होता है, डिस्टल लूप ओफ हैले, डिस्टल लूप ओफ हैले, सूरी, डिसेंडिंग लूप ओफ हैले, next, sodium chloride का भी reabsorption होता है, कितना 20 से 30%, potassium का भी reabsorption होता है, कितना होता है, 20 से 30%, कुछ मात्रा में calcium magnesium part भी क्या होते हैं रियप्जब होते हैं कहां पर ascending loop of hell-level तो ध्यां रखना है sodium chloride और potassium और calcium magnesium जो भी electrolyte है उन सब का reabsorption कहां हो रहा है ascending loop of hell-level पर्टर का reabsorption कहां हो रहा है descending loop of hell-level SCO3 bicarbonate level है वह Escape होता है इसका लूप ठाइले कुसका लूप ठाइले आपका पने लूप ठाइले पर ऐसको द्यान रखना है लूप ठाइले का सीकुछ चीज़ें कि यह वाला जो पार्ट है वह कॉन सा पार्ट है पी सीटी पार्ट है यह जो दिखाई दे या पर क्या स्टाइं काुछ्षा है में इस पार्ट से बिसकंसा तोसरा क्या स्टान्रैusz कि और मेगनीर घृता है यहां पर होता है को को सीक्रेशन होता है तो यह कि धस्थ के द्वारे कि डॉल चाल्सिएम यां रिया कोंसिंद्रीसिंद दिला इंतरी उता है यह में पूटेशियम शूडियम जारी अंद्र की तरफ जारी है अब इसको दिएगा यह यह बाला मैन है इतना वह सुआ है बैस कि करेंग्ट है क्लेक्टिंग अधिग्ट नेफर्ण का लास्ट पार्ट होता है यह पुरा का पूरा पूर्दा प्रटिस का collecting duct का तो यह reabsorb कराएगा sodium and water को लेकिन कितना परसेंट 5% sodium water को reabsorb कराता है next इसी मियाद रखना है अगर आपके अंदर dry hydration हो रहा है तो ज्यादा ADH का secretion होगा ADH anti-dioretic hormone का secretion होगा ज्यादा ADH hormone disease होगा और वो aquaporin channel जो की collecting duct पे होते हैं उन्हें aquaporin channel को open करके क्या कर देगा री अप्जोब कराएगा किसको बाटर को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है next आपको ध्यान रखना है bicarbonate level को भी क्या कराएगा यह एप्जोब कराएगा री यह जोब and secret करता है मतलब यह urine में बाहर निकाल देता है किसको potassium को और hydrogen ion को और वाटर को अंदर ले लेगा लेकिन potassium को बाहर निगाल देता है को ज्यादा री अब्जॉब देखने को मिलेगी अल्विस्ट्रों सुडियम को री अब्जॉब कराता है जबकि एंटिडियुरेटिक हर्मों से होता है वो पार्टर का कराता है कोटेशियम का एक्स क्रियेशन कराता है क्लियर आई हो कितना समझ में आया क्लास को तो आज की क्लास के अंदर हमने कुछ स्पेसिफिक पॉइंट देके थे किटनी से रिलेटेड बहुत सारा पार्ट हमने इस क्लास के अंदर कवर कर लिया है तो मैं आशा करूँगा आप से इस क्लास को आप बहुत अच्छे से इसको समझेंगे और समझने के साथ मैं अपने नोट बुक के अंदर नोट डाउन भी करेंगे और यह क्लास अगर आपके लिए है तो आज को आगे फोर वर्ड भी कीजिए तेंक्यू दोस्तों आज की क्लास में मैं आपको इतना ही लेक इसके बाद में हम किड्नी के रिसॉर्ड रहेगे लिए चलिए मिलते हैं आपको ने क्लास के अंदर थेंक्यू दोस्तों